Valentine's Day के मौके पर बॉलीवुड के मिस्टर परफेक्शनिस्ट Aamir Khan ने अपने पहले प्यार से जुड़े कई खुलासे किए हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि उन्हें दस साल पहले पहला प्यार हुआ था। आमिर की मशहूर फिल्म Jo jeeta wohi Sikander का प्रसिद्ध गाना पहला नशा पहला खुमार तो आपको याद ही होगा। ये गाना Valentine's Day के दिन Aamir Khan खुद सुन रहे थे, जिसके बारे में उन्होंने फेसबुक पर जिक्र किया। साथ ही आमिर ने एक वीडियो भी साझा किया जिसमें वो खुद का पहला नशा को लेकर बात कर रहे हैं। जब मैं दस साल की उम्र का था तब पहली बार किसी लड़की से प्यार हुआ था। यह बात बहुत कम लोग जानते हैं। मैंने टेनिस कोचिंग ज्वाइन की थी। उस वक्त टेनिस कोचिंग में बहुत बड़ा ग्रुप था, करीब चालीस से पचास बच्चे थे जो कि लगभग दस साल के ही थे। एक लड़की थी, उसको देखकर मैं दंग रह गया था। पहली बार देखा तो पूरी तरह से प्यार हो गया था, मतलब दिन रात उसके बारे में ही सोचता था। पहला नशा गाने में जो वो लाइन है, उड़ता ही फिरूं इन हवाओं में कहीं, तो मैं उस समय हवाओं में ही उड़ रहा था, लेकिन उससे कुछ कहने की हिम्मत नहीं हुई। तब मैं बहुत छोटा था और वह भी उसी उम्र की थी और खूबसूरत थी। उन्होंने आगे कहा कि इस सब के बीच उनका टेनिस गेम अच्छा हो गया। करीब एक साल इस चक्कर में टेनिस गेम अच्छा हो गया। मैं पहले आता था और लास्ट में जाता था, इम्प्रेस भी करना चाह रहा था। एक डेढ़ साल बाद उसकी फैमिली वो शहर छोड़कर चली गई। यह साइलेंट लव था जो कभी पूरा नहीं हुआ। इंटरेस्टिंग बात यह है कि दो तीन दफ़ा ऐसा प्यार हुआ, पर मैं लकी नहीं था लव में, अब हूँ, उस वक्त नहीं था। इसलिए मेरा स्पेशल इमोशन रहा है उन लोगों के लिए जिन्हें प्यार नहीं मिलता, तो उनके लिए खास जगह है। सबको Valentine's Day की बधाई। आशा करता हूँ कि आपने एंजॉय किया होगा। आनिस रिपोर्ट।